नाश्टे में आपने स्प्राउट्स यानि की अंकुरित अनाश तो कई बार खाया होगा कई लोग इसे तरह तरह से पका कर खाते हैं यहां तक कि इसके सबजी भी बना कर खाई जाती है ये तो आपको पता ही है कि अंकुरित अनाज खाने से सेहत के लिए बहुत ही फायदे होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके खाने से आखिर कौन से तथ मिलते हैं और कैसे ये आपकी सेहत को फायदा पहुचाते हैं आईए जानते हैं स्प्राउट्स को नियमित खाने के फायदों के बारे में नमबर एक अंकृत आहार में क्लोरोफिल, विटमिन A, B, C और D के भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं जो केलशियम, फासफोरस, पोटेशियम, मैगनीशियम, आईरन जैसे खनेज लवन का बहतर स्रोथ है नमबर दो, अंकृत होने पर अनाच में पाये जाने वाला स्टार्च, गुलुकोज और माल्टो शक्रा में बदल जाता है इसे ना केवल इनका स्वाल बढ़ता है, बल्कि इसके पोशक तत्वों और पाचक गुडों में भी व्रीदी हो जाती है नमबर तीन, अंकृत की प्रक्रिया के बाद अनाच में पाये जाने वाले कार्बो हैड्रेट, प्रोटीन और अधिक पाचक और पोशक हो जाते हैं ये प्राचिन के रिया बहतर बनाने में बहुत ही लापकारी साबित होते हैं नमबर चार, खड़े अनाच और दालो के अंकृत के अंकृत के अंकृत के पोशक तत्वों खासतोर से विटामिन C, B कॉंप्लेक्स, थाइमेन, राइबो प्लेवीद और नाइसिंग की मात्रा दोगिनी हो जाती है साथ ही विटामिन A के निर्मार में साहक, कैरोटीन की मात्रा भी बढ़ जाती है नमबर पांच, अंकृत अनाच को कच्छा खाना अधिक फायदेमंद होता है आप चाहें तो इसमें कुछ सबसियों को काट कर मिला सकते हैं और नीबू या दही के साथ भी प्रियोग कर सकते हैं पका कर खाने पर इनके पोशक तत कम या नश्ट हो जाते हैं नमबर छे, अंकृत अनाच में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है जिससे खाने के बाद आपका पेट देर तक भरा रहता है ऐसे में आप अतिरिक कैलोरी लेने से बढ़ जाते हैं और मोटापा नहीं बढ़ता नमबर साथ, अंकृत अनाच को अमरित के समान आहार माना जाता है इसके प्रति दिन सेवन से शरीर स्वस्त और लंबे समे तक युवा रहता है ये आपको उर्जावान बनाए रखने में बेहतर कारगर साबित होता है और नमबर आठ, अंकृत अहार को नियमित तौर पर लेने से रोग प्रतिरोदक शमता में जाफा होता है और शरीर के हानी कारग तत्वों को बाहर निकलने में मदद मिलती है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट